नमस्कार, स्वागत है आपका India News पर और मैं हूं आपके साथ स्वाति सिंह। क्या शिवसेना को तोड़ने के बाद अब बीजेपी की नजर एनसीपी पर है? ये सवाल यूं ही खड़ा नहीं हो रहा है। शिवसेना शिंदे गुट के 16 विधायकों की विधानसभा सदस्यता को लेकर सुप्रीम कोर्ट का फैसला किसी भी दिन आ सकता है। अगर सुप्रीम कोर्ट 16 विधायकों को अपात्र घोषित कर देता है, शिंदे-फडणवीस सरकार संकट में आ जाएगी। ऐसे में सरकार बचाने की रोज नई अटकलें लगाई जा रही हैं। ऐसे में शरद पवार का सावरकर, अडानी जैसे मुद्दों पर बीजेपी के सुर में सुर मिलाना और अजीत पवार का फडणवीस-शिंदे से मेल मिल मुलाकात से राज्य की राजनीति का पारा इन दिनों गरमा देना, ये कोई छोटी बात नहीं है। खबरें आ रही हैं कि उद्धव की शिवसेना को तोड़ने के बाद बीजेपी एनसीपी को तोड़ने के लिए अजीत पवार पर डोरे डाल रही है। इसलिए गुरुवार को अजीत पवार की फडणवीस-शिंदे से मुलाकात चर्चा का विषय बन रही है। अजीत पवार ने बुधवार को मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे, उप मुख्यमंत्री देव-, devendra fadnavis के साथ मुलाकात की। जाहिर तौर पर यह मुलाकात बेमौसम बरसात और ओलावृष्टि से प्रभावित किसानों को मदद दिलाने के नाम पर की गई। सहप्रति गेस्ट हाउस में हुई ये मुलाकात करीब 50 मिनट तक चली। महाराष्ट्र में इन बीजेपी एनसीपी के बीच नजदीकी का आभास दिलाने वाली राजनीतिक हलचल के बीच अजीत पवार की फडणवीस और शिंदे के साथ इस मुलाकात की टाइमिंग को लेकर दिन भर चर्चा का बाजार गर्म रहा। चर्चाओं का बाजार इसलिए भी गर्म रहा क्योंकि यह मुलाकात मंगलवार की रात उद्धव ठाकरे और शरद पवार की डेढ़ घंटे चली मुलाकात के बाद हुई। वहीं अजीत पवार शिंदे-फडणवीस की मुलाकात के पहले ये खबर भी जोरों पर चढ़ी कि जरंदेश्वर सहकारी शक्कर कारोबारी में कथित घोटाले में अजीत पवार और उनकी पत्नी सुनेत्रा पवार को क्लीन चिट मिल गई है, क्योंकि आरोप पत्र में अजीत पवार और सुनेत्रा पवार दोनों के नाम नहीं होने का दावा किया जा रहा है। हालांकि इन चर्चाओं से पैदा हो रही अटकलों को खुद अजीत पवार ने सिरे से खारिज कर दिया। अजित पवार ने कहा कि उन्हें कोई क्लीन चिट नहीं मिली है और उन पर जो आरोप लगे हैं उसकी जांच चल रही है। ऐसे में जो बीजेपी के लिए कहा जा रहा है कि बीजेपी एक के बाद एक सरकार और पार्टियां तोड़ने की कोशिश कर रही है, इसमें कितनी सच्चाई है, इस मामले से जुड़ी तमाम अपडेट के लिए आप हमारे साथ बने रहें और देखते रहिए India News. धन्यवाद।